बेशरम रंग गाने के रिलीज के बाद फिल्म Pathan काफी चर्चा और विवादों में आ चुकी है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर बायकॉट Pathan ट्रेंडिंग कर चुका है। ऐसे में एक बड़ी खबर सामने आई है। Pathan फिल्म 25 जनवरी 2023 को रिलीज होने वाली है। ठीक एक दिन बाद यानी 26 जनवरी को बॉलीवुड जगत के बड़े डायरेक्टर राजकुमार संतोषी की फिल्म सिनेमाघरों में दस्तक देगी। बॉलीवुड को कई बेहतरीन फिल्में दे चुके हैं डायरेक्टर राजकुमार संतोषी। करीब नौ साल के बाद डायरेक्शन की दुनिया में वापसी करने जा रहे हैं। वो फिल्म गांधी गोडसे एक युद्ध से कमबैक कर रहे हैं। हालांकि ये फिल्म इसलिए चर्चे में आ चुकी है क्योंकि बॉक्स ऑफिस पर इसकी सीधी टक्कर शाहरुख खान की फिल्म Pathan से हो रही है। राजकुमार संतोषी ने अपने करियर में एक से बढ़कर एक फिल्में दी है, जैसे the legend of Bhagat Singh, Damini, Ajab Prem की गजब कहानी, घायल, अंदाज अपना अपना और फटा पोस्टर और निकला हीरो। हाल ही में फिल्म क्रिटिक तनन आदर्श ने Instagram पर इस फिल्म की रिलीज डेट जारी करी थी। राजकुमार संतोषी ने 9 साल पहले 2013 में शाहिद कपूर स्टारिंग फिल्म फटा पोस्टर निकला हीरो का डायरेक्शन किया था। गांधी गोडसे एक युद्ध फिल्म के इस टाइटल से पता चलता है कि फिल्म में गांधी जी की नाथूराम गोडसे द्वारा की गई हत्या से जुड़ी कहानी देखने को मिलेगी, जो कि काफी दिलचस्प हो सकती है। रियल इंसिडेंट्स पर बेस्ड कहानियां अक्सर लोगों का ध्यान आकर्षित करती है। जाहिर सी बात है, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की हत्या के पीछे की कहानी लोग जानना चाहेंगे। ऐसे में यह फिल्म टिकट विंडो पर Pathan को कड़ी टक्कर देती साबित हो सकती है। जहां एक तरफ Pathan में ज्यादा बोल्ड सीन होने के कारण लोग फैमिली के साथ देखने जाने में कतराएंगे, वहीं दूसरी तरफ भारत का इतिहास जानने के लिए लोग बच्चों सहित गांधी गोडसे एक युद्ध फिल्म देखने के लिए थिएटर्स तक पहुंच सकते हैं। इसी कारण यह फिल्म Pathan की कमाई में दखलंदाजी दे सकती है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। बॉलीवुड रिलेटेड नए अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।